Hello everyone, welcome back to Enlightenment. आज हम डिस्कस करेंगे women role in formal education. ये जो आपका टॉपिक है B.Ed में जो आपका सब्जेक्ट है Gender School and Society, उसमें आ, ये टॉपिक है आपका थर्ड यूनिट में, और ये बीटीसी वाले स्टूडेंट के लिए भी इम्पोर्टेंट टॉपिक है। और यदि आप यूपी टेट और C TET का एग्ज़ाम देने जा रहे हैं तो उसमें भी आपका इम्पोर्टेंट टॉपिक है। तो आज हम बात करेंगे women role in formal education. जैसे कि हम जानते हैं कि जो वुमेन की सिचुएशन है, पहले जो उसकी सिचुएशन थी उससे बहुत बड़ा, बहुत सारे चेंजेस आए हैं। हम जब एंशिएंट टाइम की बात करते हैं, पुराने समय की बात करते हैं, तब वो जो है कि वुमेन जो है मैन के साथ, मैन के साथ मतलब उनके साथ ही एजुकेशन लेती थी, मतलब साथ साथ उनकी एजुकेशन चलती थी, दोनों को समान ही इक्वल ही राइट दिए गए थे। लेकिन जैसे जैसे ही मेडवल पीरियड आता है उस समय पर्दा प्रथा बढ़ जाती है, तो तब आ, वहाँ पर क्या है कि एजुकेशन की जो सिचुएशन है वो वुमेन की कुछ कमज़ोर हो गई थी। यदि हम प्रेजेंट सिनेरियो की बात करते हैं तो प्रेजेंट सिनेरियो में जो हम इंडिया की बात करते हैं तो यहाँ पर वुमेन जो हैं प्रेसिडेंट भी रही हैं, प्राइम मिनिस्टर भी वुमेन रही हैं, लोक लोकसभा स्पीकर भी रही हैं, और जो बड़े बड़े पोस्ट हैं उन सब पोस्ट पर वुमेन को प्लेस मिला है। और भारत में जो वुमेन हैं वो अब सभी तरह की एक्टिविटीज़ में पार्टिसिपेट करती हैं, एजुकेशन के एरिया में, पॉलिटिक्स में, मीडिया में, कल्चर में, साइंस और टेक्नोलॉजी में, सभी में पूरा पूरा पार्टिसिपेट कर रही हैं। और जो इंदिरा गांधी जो कि फर्स्ट वुमेन प्राइम मिनिस्टर थी इंडिया की, उन्होंने लगभग पंद्रह साल तक जो है अपनी पद पर काम किया, जो कि सबसे लंबा कहा कह सकते हैं कि सब सबसे लंबा टाइम पीरियड था। और जो हमारा कॉन्स्टिट्यूशन है उस कॉन्स्टिट्यूशन में भी वुमेन को इक्वल राइट देने के लिए जो आपका अनुच्छेद फोर्टीन है उसमें राज्य द्वारा कोई भी भेदभाव नहीं करने की, अब जो आ, सारी उनको आ, अप, मतलब इक्वल अपॉर्चुनिटी मिले, चाहे वो मैन है या वुमेन है। और इसके अलावा जो वुमेन है और बच्चों के पक्ष में भी स्टेट ने स्पेशल प्रोविज़न प्रोविज़न दिए हैं, और महिलाओं की गरिमा के लिए, और जो भी आ, मतलब ऐसी आ, आ, जो रिचुअल्स हैं जो कि सही नहीं है उनको छोड़ने के लिए, और साथ ही साथ में काम की उचित और मानवीय परिस्थितियां सुरक्षित करने के लिए राज्य द्वारा प्रोविज़न को तैयार करने की अनुमति दी गई है या प्रोविज़न्स ऐसे बनाए गए हैं। तो आज हम, मैं Dr. Anita आज आपसे इस, इस विषय में डिस्कस करूंगी कि जो वुमेन का रोल है formal education में वो कैसे रोल, किस तरह से रोल है। पहले जो है कि हम जो इसका बात करें कि 1951 में जो लिटरेसी रेट क्या था और बाद में 2011 का जो हुआ था उसमें लिटरेसी रेट क्या हो गया था। Education is one of the most significant means for empowering an individual और कम्युनिटी। जो एजुकेशन है ये एक ऐसा टूल है जो कि सोशल चेंज लाने में सहायता करता है, वो चाहे किसी भी कम्युनिटी का हो, किसी भी देश का हो, किसी भी सोसाइटी का हो, जब तक वहाँ पर वुमेन एजुकेट नहीं होंगी, यदि वुमेन एजुकेट नहीं है तो वो अपने बच्चों को नहीं पढ़ा पाएंगी, अपने बच्चों को एजुकेशन नहीं देंगी, तो इसका मतलब क्या है कि जो बच्चे हैं वो देश का फ्यूचर होते हैं, यानी कि वो फ्यूचर जो है वो सिक्योर नहीं है। इसका मतलब यदि एक वुमेन पढ़ी लिखी है तो वो पूरी सोसाइटी को पढ़ा सकती है, पूरे देश को पढ़ा सकती है, क्योंकि उसके उसके ऊपर पूरे परिवार की रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है। और जो हमारे गांधी जी हैं उन्होंने भी वुमेन्स एजुकेशन को प्रॉपर इम्पोर्टेंस दी थी। उनका मानना था कि यदि हम वुमेन्स को प्रॉपर वे में पढ़ाते हैं तभी हम देश का निर्माण कर सकते हैं, राष्ट्र का निर्माण कर सकते हैं। और साथ साथ में उन्होंने ये भी कहा कि जो हमारी जैसी जैसी हम एजुकेशन ऐसी होनी चाहिए जो गर्ल्स और बॉयज़ को उनके अपने अपने लिए खुद के लिए वो रिस्पॉन्सिबल बनाएं, ऐसी एजुकेशन दें जो एक दूसरे के लिए उनके मन में रेस्पेक्ट हो, ऐसी इमोशंस को हम पैदा करें। और उन्होंने इस तरह की एजुकेशन की बात की। तो जो एजुकेशन का एजुकेशन अचीवमेंट है उसका लेवल और लिटरेसी रेट की हम बात करते हैं तो वो समाज के सामान्य विकास के संकेतक हैं। मतलब यदि वुमेन एजुकेट हैं, लिटरेसी रेट हाई है, तो इसका मतलब क्या है कि आ, हमारी सोसाइटी का या हमारे देश का डेवलपमेंट हो रहा है, क्योंकि वो जेंडर गैप भी तभी ख़त्म होगा, यहाँ पर जेंडर इक्वालिटी तभी आएगी जबकि वुमेंस को एम्पावरिंग मिलेगी, उनका उनको एजुकेशन दी जाएगी, तभी क्या होगा जो है सस्टेनेबल डेवलपमेंट हो पाएगा। अब यहाँ पर हमें बात करनी कि औपचारिक शिक्षा की बात करनी है कि औपचारिक शिक्षा का मतलब उसका वुमेन्स का क्या रोल है। वो पहले हम यहाँ पर जानेंगे कि formal education होता क्या है। तीन तरह की एजुकेशन आपने देखी होगी। फॉर्मल आपने B.Ed फर्स्ट ईयर में पढ़ा होगा, जो आपका फिलोसफी वाला पेपर है उसमें पढ़ा होगा कि formal education, informal education और नॉन formal education. तो जो formal education क्या होती है, which take place as intent with formally constituted education institution such as school, college, university। मतलब जो स्कूल में, कॉलेज में, यूनिवर्सिटी में एजुकेशन दी जा रही है, यानी कि जो सिस्टमेटिक होती है, वेल प्लान्ड होती है, इसके ऑब्जेक्टिव डिसाइड होते हैं, करिकुलम डिसाइड होता है, ये प्री डिसाइड होते हैं और बिल्कुल प्री प्लान होती है। इसकी जो प्लानिंग होती है थोड़ी मतलब फ्लेक्सिबल प्लानिंग नहीं होती है।
इसमें सीखने वाले को स्कूल जाना होता है, कॉलेज जाना होता है, जो भी टाइम टेबल होता है उस टाइम टेबल के अकॉर्डिंग ही काम होता है। उसके बाद एग्जामिनेशन होता है, फिर सर्टिफिकेशन होता है, सर्टिफिकेट दिए जाते हैं। तो यहाँ पर क्या है, यहाँ पर बच्चे का जो है उसके नॉलेज और स्किल दोनों ही डेवलप होती हैं। और यहाँ पर जो बच्चा है किसी न किसी वोकेशन के लिए उसको तैयार किया जाता है। और आ, ये आपकी हो गई formal education. मतलब इसमें ये formal education में आप फीस भी देनी होगी, आपको सिलेबस दिया जाएगा, करिकुलम डिसाइड होगा, यहाँ पर बच्चे को आकर अपने टाइम पीरियड अकॉर्डिंग पढ़ना होगा। लेकिन जो आपकी इनफॉर्मल एजुकेशन है और एक नॉन formal education है, इनफॉर्मल एजुकेशन इसके कोई प्री डिसाइडेड ऑब्जेक्टिव नहीं होते हैं, ना ही कोई टीचिंग मेथड होती हैं। ये हमें अचानक ही मिल जाती है, मतलब हम अपने फैमिली में लेते हैं इसको, अपनी सोसाइटी में लेते हैं इसको। तो जैसे कि हमें बोलने चालने का, रहने सहने का, खाने पीने का, ये सारी चीज़ें हैं जो हम सीखते हैं, ये हमारी इनफॉर्मल एजुकेशन के अंतर्गत आती हैं। मतलब हम सोसाइटी में रहते हुए जो भी अपने बड़ों को देखकर सीखते हैं वो आपकी आती है हमारी इनफॉर्मल एजुकेशन के अंदर। और नॉन formal education के अंदर मतलब जो एडल्ट एजुकेशन दी जाती है, यहाँ पर क्या है कि जो ऑब्जेक्टिव हैं वो तो डिसाइड होते हैं, करिकुलम भी डिसाइड है, टीचिंग मेथड भी डिसाइड है, लेकिन ये इन formal education की तरह जो formal education की तरह ये एकदम कह सकते हैं इसको स्ट्रिक्ट नहीं है, ये फ्लेक्सिबल होती है। जैसे कि हम ये जो आप ये ओपन एजुकेशन है आपकी, उसकी वो आपकी नॉन formal education के अंतर्गत आएगी, और ये एडल्ट एजुकेशन है, ये सब हमारी आती है नॉन formal education के अंदर। तो यहाँ आपको समझ आ गया होगा formal education क्या है, इनफॉर्मल एजुकेशन क्या है और नॉन formal education क्या होती है। तो हम यहाँ पर बात कर रहे हैं कि वुमेन का formal education में क्या रोल है। अब देखते हैं कि इनका क्या रोल है। The concept of girl child education has been going on since ancient time. प्राचीन समय से ही जो है गर्ल्स एजुकेशन दी जाती जा रही दी, दी गई है, लेकिन जो उसका प्राचीन जो एंशिएंट टाइम था उस समय बच्चों को, गर्ल्स को उतनी एजुकेशन नहीं दी जाती थी, क्योंकि तब जो हम वैदिक पीरियड की बात करते हैं तो तब गर्ल्स एजुकेशन दी जाती थी, लेकिन हम ये कहें कि बच्चों को हंड्रेड परसेंट गर्ल्स को एजुकेशन मिल रही थी तो शायद नहीं मिल रही थी, क्योंकि उस समय एजुकेशन गुरुकुल में दी जाती थी और वहीं पर जाकर ही जो स्टूडेंट्स होने थे, होते थे उन्हें गुरुकुल में रहना होता था, उनके रूल्स रेगुलेशन स्ट्रिक्ट हुआ करते थे। तो जो गर्ल्स पढ़ती थी, जैसे मैत्री का नाम आता है और कि वो पढ़ी लिखी थी बहुत, सॉरी ऐसी त्रिशला का नाम आता है, विदुषी महिलाएं थी। उसके बाद हम मेडवल पीरियड में पहुँचते हैं तो मेडवल पीरियड में जो है पर्दा प्रथा आ जाती है, तो जिसके कारण एजुकेशन बच्चों को, इस गर्ल्स को नहीं मिल पाती है।
ये तो हो गई हमारी इसकी बात की वैदिक पीरियड की बात। बुद्धिस्ट पीरियड में भी बहुत कम, अ, अ, महिलाओं को एजुकेशन मिल पाई, एजुकेशन दी गई लेकिन कम, कम मिल पाई मतलब उनको, और मेडवल पीरियड में वो और भी ज़्यादा कम हो गई। अब इन आफ्टर इंडिपेंडेंस की, अ, इंडियन ने <clears throat> जो हमें, अ, आज़ादी मिली उसके बाद डिफरेंट डिफरेंट स्ट्रेटजी को फॉलो किया गया, अ, एजुकेशन को प्रमोट करने के लिए, वुमेंस की सिचुएशन में इम्प्रूवमेंट लाने के लिए कि वुमेंस को भी एजुकेशन दी जाए, क्योंकि यदि हम, अ, जो गर्ल्स को पढ़ाएंगे लिखाएंगे तभी हम अपने देश का नवनिर्माण कर सकते हैं। जो राष्ट्र का निर्माण है विभिन्न स्तरों पर जो इंडियन वुमेन है उसका उसमें बहुत ज़्यादा कंट्रीब्यूशन रहा है, है ना। और इस कंट्रीब्यूशन को, अ, हम, अ, आगे भी हम इस कंट्रीब्यूशन को as it is he follow up करें कि उसका हर, अ, जो भी एरिया है हर एरिया में उसका पार्टिसिपेशन हो, चाहे वो टेक्निकल हो चाहे वो साइंटिफिक हो। आज तो, अ, अ, महिलाएं, अ, जो हैं सारे हर बड़ी बड़ी पोस्ट पर काम कर रही हैं, तो वो देखते हैं कि किस तरह से। अब हम पहले देखेंगे प्री इंडिपेंडेंस लिटरेसी रेट क्या था। 1881 में लिटरेसी रेट हम वुमेन की बात कर रहे हैं 0.2%, ठीक है। उसके बाद नाइन ये, अ, 1901 में 0.69%, उसके बाद 11 में 1.05, तो ये बहुत ही कम है, इसका मतलब बहुत ही कम महिलाएं पढ़ पाती थी। 1921 में 1.81%, 31 में 2.93, 41 में 6। हालांकि ये यहाँ से बढ़ना शुरू हुआ है लेकिन ये बहुत ही कम रहा। उसके बाद हम देखते हैं पोस्ट इंडिपेंडेंट, जो हम इंडिपेंडेंस मिल गई उसके बाद 1951 में लिटरेसी रेट 8.86 और उसके बाद 61 में आप देख रहे हैं, 71 में, 81 में, हालांकि ये लगातार बढ़ रहा है, रेशो रेट बढ़ रहा है, लेकिन ये उतना नहीं बढ़ रहा है जैसे कि 11 में 65.46। हाँ, यदि हम बात करते हैं कि यहाँ से 8.86 से स्टार्ट हुआ और 60.46 हुआ तो ये बहुत ज़्यादा बढ़ गया, लेकिन यदि हम बात करें 100% में 65 बढ़ रहा है, इसका मतलब 45 जो गर्ल्स हैं वो पढ़ नहीं पा रही हैं। तो हमें उनके लिए प्रयास करना है कि जो नहीं पढ़ पा रहे हैं, क्योंकि यदि, अ, हम सभी को नहीं पढ़ा पाएंगे तो वो आगे आने वाले जनरेशन को भी सही एजुकेशन नहीं मिल पाएगी। अब इनका स्टेटस देखते हैं क्या है। जैसे कि अभी आपने, हमने यहाँ पर आपको शो किया है कि लिटरेसी रेट क्या है, ये वुमेन्स का है। तो as per census the total literacy rate क्या था, 74% था। टोटल की बात करें बॉयज़ और गर्ल्स दोनों का, जिसमें कि वुमेन का 60.54 से, जैसे मैंने यहाँ पे आपको बताया 2011 का 60.46 है। और percentage of female literacy rate in country was 54.16% in 2001। 2001 में 54.16 था। The literacy rate in country has increased, ये लिटरेसी रेट इंक्रीज हुआ, मतलब कि 1 में था 54.16 और 11 में इतना था, इसका मतलब ये इंक्रीज हो रहा है, है ना। और female literacy rate has also increase from 8.86% in 51। 51 में कितना था ये 8.86 था, जो कि 2011 में 65.46 हो गया। Female literacy rate during the period 1991-2001 increased by 14.86%, whereas male literacy rate rose by 11.72%. The increase in female literacy rate was 3.15. हालांकि यहाँ पर ये शो हो रहा है कि जो लिटरेसी रेट है वो, अ, मतलब कि जो मेल का है उसका कम जा रहा है। अब यहाँ पे आपको समझ आएगा। 51 में देखो ये है हमारा टोटल 18.3 टोटल था, जिसमें से कि मेल का था 27.2 और फीमेल का 8.9। अब 51 में 8.9 था और यहाँ पर आते आते 11 में 64.6 हो गया। और यहाँ पर मेल का था 27.2 और यहाँ पर 80.9। हालांकि जो ये आपको मोटा-मोटा देखने में ऐसा नज़र आएगा कि मेल परसेंटेज ज़्यादा है, लिटरेसी रेट ज़्यादा है, लेकिन यदि हम ओवरऑल लगाएं तो यहाँ पर क्या था 8.9 है और यहाँ पर 64.6 है, इसका मतलब यहाँ पर ज़्यादा बड़ा है। और यहाँ पर 27 है और 80 है यहाँ पर, इसका मतलब यहाँ पर कम बड़ा है और रेशो ज़्यादा होना चाहिए था। हालांकि अभी भी ये जो फीमेल का रेट है वो कम है, लेकिन हम 1951 से लगाते हैं तो ये रेट हमें ठीक ठाक सा होता हुआ दिखाई दे रहा है, क्योंकि आज जो है कि वुमेन, अ, जो है अपने, अ, राइट्स को लेकर, अपनी ड्यूटीज़ को लेकर वो उन्हें मालूम है कि उनको क्या करना है। लेकिन फिर भी जो रेशो है ये 64.6 है, जो कि ये हमें 100% तक लेकर के आना है। अब देखते हैं कि कौन से ऐसे कारक हैं, कौन से ऐसे फैक्टर्स हैं जो कि इनको, अ, एजुकेशन देने में, लेने में इनको बैरियर का काम करते हैं, एजुकेशन, अ, महिलाएं ले नहीं पाती हैं। सबसे पहला है जेंडर बेस्ड इनइक्वालिटी। हमारे देश की हम बात करते हैं तो यहाँ पर जेंडर बेस्ड इनइक्वालिटी है, बॉयज़ को ज़्यादा प्रेफरेंस दिया जाता है, अ, अकॉर्डिंग टू द गर्ल। तो कहने का मतलब है कहीं ना कहीं डिस्क्रिमिनेशन किया जाता है दोनों बच्चों के बीच में। यदि दो बच्चों, यदि जो पेरेंट्स हैं, अपने बच्चे को दो उनके एक बेटा और बेटी है तो उनके पास ज़्यादा रिसोर्सेज नहीं हैं उनके पास पढ़ाने के लिए, तो वो यही सोचेंगे कि जो बेटा है ये हमारा, ये हमारे भविष्य को सिक्योर करेगा और ये हमारे जो बुढ़ापे का सहारा बनेगा, तो वो उसको पढ़ाने पर ज़्यादा ध्यान देंगे, क्योंकि उनको ये लगता है कि बेटी को तो हमें दूसरे घर भेज देना है, इसको शायद इतना पढ़ाने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि इसको तो खाना ही बनाना है। उसके बाद social discrimination, economic exploitation, social discrimination भी है, सामाजिक भेदभाव भी है और इकोनॉमिक एक्सप्लोइटेशन भी होता है। यदि हम इकोनॉमिक एक्सप्लोइटेशन हर बैकग्राउंड पर गर्ल्स का होता है और घरेलू काम में इनका इन्वॉल्वमेंट होना कि लड़कियों को घर के काम करना होता है, वो अपने छोटे बहन भाइयों की देखभाल भी करती हैं, जिस वजह से वो स्कूल नहीं जाती हैं या वो पढ़ नहीं पाती हैं। और low enrolment of girls in school, schools में इनका एनरोलमेंट भी कम होता है। Low retention rates and high drop out, जो इनका रिटेंशन है स्कूल में मतलब बने रहना है, वो स्कूल में बनी भी नहीं रहती हैं और स्कूल छोड़ देते हैं जल्दी से। बहुत सारी स्कूल छोड़ने की, ड्रॉप आउट होने की वजह हो सकती हैं, जिससे कि उन्हें घर का काम करना है, छोटे बहन भाइयों की देखभाल करनी है, या उनके सिंगल पेरेंट्स हैं, या उनके पास फाइनेंशियली सपोर्ट उनको नहीं है, फाइनेंशियली वीक हैं वो। अब इसके बाद है girls enrolment. A clear decline in numbers can be seen especially as one moves from the undergraduate to the postgraduate level. अब यदि गर्ल्स ने प्राइमरी लेवल पर एनरोलमेंट वो हो गई हैं तो उसके बाद अपर प्राइमरी लेवल पर वो मान लीजिए 20 लड़कियां एनरोल हुई हैं तो आगे अपर प्राइमरी में वो जाते हैं उनका रेशो 15 हो जाएगा, 14 भी हो सकता है, 13 भी हो सकता है। तो मतलब 20 लड़कियों ने एडमिशन लिया, लेकिन वो फर्स्ट टू फिफ्थ तक तो मान लीजिए 20 पढ़ ली हैं वो, और लेकिन जब सिक्स क्लास में आती है तो उसमें से बहुत से बच्चे छोड़ देते हैं। इस तरह से आगे बढ़ते बढ़ते ग्रेजुएट लेवल और पोस्ट ग्रेजुएट लेवल पर बहुत सारी जो गर्ल्स हैं वो बीच में ही अपनी पढ़ाई छोड़ देती हैं। उसके बहुत सारे रीज़न हो सकते हैं, उनके पेरेंट्स उनको पढ़ाना नहीं चाहते हैं, उनकी अर्ली मैरिज हो जाती है। अब हालांकि जो हमारा नया डेटा है, जो नया डेटा है वो ये कह रहा है कि जो 1920 में प्री प्राइमरी से लेकर जो अपर प्राइमरी सेकेंडरी स्कूल्स की में जो टोटल स्टूडेंट की बात करें 26.45 करोड़ के पार पहुंच गई है। हालांकि ये आंकड़ा बहुत अच्छा अपने आप में शो हो रहा है और 18-19 की तुलना में 42.3 लाख अधिक है। UDISE 2019-20 की रिपोर्ट के अनुसार कि स्कूल कक्षा स्कूल कक्षा के जो सभी लेवल हैं, मतलब प्री प्राइमरी, प्राइमरी, सेकेंडरी, उनका जो है एनरोलमेंट जो रेशो है वो 18-19 की तुलना में सुधार हुआ है और जो स्कूल में जो पीटीआर है उसमें भी सुधार हुआ है।
अब गर्ल्स ड्रॉप आउट रेट देखते हैं। ड्रॉप आउट का मतलब गर्ल्स का बीच में ही अपनी एजुकेशन को ड्रॉप कर देना या छोड़ देना। अब ये गवर्नमेंट एक रिपोर्ट है, उस रिपोर्ट के अनुसार इंडिया में सेकेंडरी स्कूल लेवल पर स्कूल छोड़ने की जो रेट है वो सेवेंटी परसेंट से ज़्यादा है, जबकि जो <clears throat> अपर प्राइमरी की हम बात करते हैं वो सिक्स एट्थ वाली क्लास है जो वो उनका स्कूल छोड़ने की रेट जो है वन पॉइंट एट और वन पॉइंट फाइव है। और इसके छोड़ने के क्या कारण होते हैं कि not interested in studies, girls पढ़ने में स्टडी इंटरेस्ट नहीं लेती हैं। क्यों नहीं लेती हैं? क्योंकि उनका ऐसा एनवायरनमेंट नहीं मिल पाता है, उनका इंटरेस्ट क्रिएट ही नहीं हो पाता है, उनका इंटरेस्ट घर के कामों में लगा दिया जाता है, छोटे बहन भाई को संभालने में लगा दिया जाता है, या कुछ उनसे यदि उसकी मदर कहीं बाहर काम करने जाती है तो साथ साथ में बेटी को भी ले जाती है काम कराने के लिए। तो ये बहुत सारे उनकी अर्ली मैरिज हो जाना, ऐसे बहुत सारे रीजंस हैं जिससे कि गर्ल्स ड्रॉप आउट हो जाती हैं। और लड़कियों का एक बड़ा प्रतिशत पास में शैक्षणिक संस्थानों की अनुपलब्धता। कभी-कभी ऐसा भी होता है कि जो हमारे स्कूल्स हैं वो उनके घर के पास नहीं है, घर से बहुत दूर हैं, तो वो दूर स्कूल भेजना भी पेरेंट्स नहीं चाहते हैं क्योंकि उनको सेफ्टी नहीं लगती है कि मैं हम बच्चे को, लड़की को स्कूल कैसे इतनी दूर भेजेंगे। और कभी-कभी प्रॉपर टॉयलेट्स की वजह भी प्रॉपर टॉयलेट नहीं होते हैं, सैनिटेशन की, हाइजीन की आ, क्या की प्रॉब्लम जो होती है, इस वजह से भी वो स्कूल अपने बच्चों को और लड़कियों को नहीं भेजते हैं। ये बहुत सारे रीज़न हैं जिनकी वजह से वो बीच में ही अपनी बच्चों की पढ़ाई, लड़कियों की पढ़ाई को रोक लेते हैं, छोड़ देते हैं, जो गर्ल्स हैं वो ड्रॉप आउट हो जाती हैं। अब इसके लिए क्या-क्या स्कीम्स चलाई गई हैं वो हम देखेंगे कि गवर्नमेंट ने एजुकेशन, वुमेंस एजुकेशन को देने के लिए कौन-कौन सी स्कीम चलाई हैं। तो सबसे पहले इसमें राष्ट्रीय शिक्षा समिति 1958, national committee on education committee, Durgabai Deshmukh समिति जिसे भी कहते हैं, ये जो थी ये फीमेल, इसमें कहा गया कि जो टीचर होंगे बेसिकली उनको फीमेल टीचर को प्रेफरेंस दिया जाए और जो पुअर गर्ल हैं उनको स्कॉलरशिप दी जाए, स्कॉलरशिप का प्रोविज़न होना चाहिए। इसके बाद कोठारी कमीशन में भी बात की गई कि बॉयज़ और गर्ल्स का करिकुलम सेम होना चाहिए, कॉमन करिकुलम की बात की गई। इसके बाद हंसा मेहता कमेटी आई, भक्त वत्सलम कमेटी आई और national committee on women's education ninety, Kasturba Gandhi Vidyalaya, Beti Bachao Beti Padhao, ये सारी स्कीम्स जो हैं women education को प्रमोट करने के लिए, उनको एनकरेज करने के लिए ये गवर्नमेंट की तरफ से स्कीम चलाई गई। उड़ान स्कीम चलाई गई कि छात्राओं को पंख देना, मिड डे मील जिससे कि बच्चे मिड डे मील ये दोनों के लिए, वैसे बॉयज़ और गर्ल्स दोनों के लिए, कि जिससे कि बच्चों का एनरोलमेंट बढ़े, वो बच्चे क्लास में रुके रहें। और उनका एक सर्वे में पाया गया था कि बच्चों को प्रॉपर जो है पोषण नहीं मिल पा रहा है, तो जिस वजह से मिड डे मील को स्टार्ट किया गया। सर्व शिक्षा अभियान योजना स्टार्ट की गई और आ, ये सारी जो स्कीम साक्षर भारत योजना शुरू की गई, higher education of women through open distance learning mode. ये जो है ओपन डिस्टेंस लर्निंग मोड, ये formal education नहीं, ये इनफॉर्मल एजुकेशन में आएगा आपका, है ना। तो सारी स्कीम चलाई गई। अब हायर एजुकेशन के लिए देखते हैं क्या स्कीम चलाई गई है। हायर एजुकेशन के लिए कि जो गर्ल्स बीच में ही ड्रॉप आउट कर चुकी हैं तो वो क्या है, डिस्टेंस लर्निंग के थ्रू उनको पढ़ाया जा सकता है। स्कूल डिप्लोमा देने की बात की गई जो कि पॉलिटेक्निक है आपका ये। और university grant commission has launch a number of schemes to encourage the enrolment and promotion of girls in higher education. बहुत सारी स्कीम्स लॉन्च की हैं यूजीसी ने गर्ल गर्ल्स एजुकेशन को प्रमोट करने के लिए। डे केयर सेंटर यूनिवर्सिटी में चलाए जा रहे हैं, कॉलेज में भी चलाए जा रहे हैं, जिससे कि जो वुमेन हैं उनको एजुकेशन लेने में कोई प्रॉब्लम ना हो। Post graduate graduate Indira Gandhi scholarship single girl child for pursuing higher and technical education, construction of women hostel for college, development of women studies in university college, post doctoral fellowship of for women. तो ये बहुत सारी स्कीम्स जो हैं ये इन स्कीम्स को चलाया गया है। और जो दुर्गाबाई देशमुख, अभी हम इसके बात ऊपर बात की है, तो उन्होंने वुमेन्स के वेलफेयर के लिए केंद्रीय समाज कल्याण बोर्ड को भी इस्टेब्लिश किया, किया था। तो इस तरह से बहुत सारी योजनाएं चलाई गई, गवर्नमेंट की तरफ से चलाई जा रही हैं, जिससे कि वुमेन को प्रॉपर एजुकेशन मिल पाए। इसके बाद आपको कंक्लूजन भी देना होगा। कंक्लूजन में आप यही बताएंगे कि पहले से लेकर अब तक की हम यदि बात करते हैं तो वुमेन को वुमेन एम्पावरमेंट बढ़ा है, वुमेन की एजुकेशन को प्रमोशन मिला है और आ, उनको एजुकेशन मतलब दी जा रही है, जिससे वो उनको एक रिगार्ड भी मिल रहा है। और शायद भारत एकमात्र ऐसा देश है जहाँ पर कि करोड़ों लोग अर्धनारीश्वर की पूजा करते हैं और नारी का सम्मान किया जाता है। और, और ऐसा माना जाता है कि जहाँ पर नारी का सम्मान होता है देवता भी वहीं प्रसन्न रहते हैं। और ऐसा भी माना जाता है अग्रे अग्रे नारी की आगे आगे नारी होती है। तो कहने का मतलब यह है कि <clears throat> जो वुमेन हैं उनको उनका जो formal education में प्रॉपर प्लेस उनको दिया जा रहा है और जिससे कि जिससे कि उनके वुमेन एम्पावरमेंट उनका बढ़ रहा है, उनका हर एरिया में पार्टिसिपेशन बढ़ रहा है, हर पद पर आपको वुमेन की प्रेजेंस दिखाई देती है। जैसे कि आज हम आज की हम पार्लियामेंट की बात करें तो पार्लियामेंट में भी रेशियो वुमेन का बड़ा है। स्मृति ईरानी जी को आप पार्लियामेंट में देख सकते हैं, सीतारमन जी को देख सकते हैं, अपर्णा यादव को देख सकते हैं, सोनिया गांधी जी को देख सकते हैं, मतलब हर में उसका पार्टिसिपेशन बढ़ रहा है। तो आज के लिए इतना ही।
आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। यदि आपको वीडियो पसंद आती है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने साथियों के साथ साथ, और यदि आप न्यू व्यूवर्स हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, जिससे कि आने वाले हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। और आप चाहें तो हमारे इस फेसबुक पेज लिंक पर भी जुड़ सकते हैं और टेलीग्राम, अ, ये आपका लिंक दिया, यहाँ से भी हमें आप, अ, इससे जुड़ सकते हैं, जहाँ पर कि आपको एजुकेशनल जो है इन्फॉर्मेशन दी जाती है। Thank you so much.